Hello friends, welcome to Rasoi Ghar. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ मिठाई की एक ऐसी recipe शेयर कर रही हूँ जो खाने में तो बहुत टेस्टी है ही सही और बनाने में भी बहुत आसान है। और इसमें मैंने कोई मावा, दूध या घी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं किया है और ये पाँच मिनट के अंदर बनकर तैयार हो जाएगी। और जब भी आपका मीठा खाने का मन करे तो आप इस तरह की recipe को ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले गैस चालू करके गैस पे पैन रख दिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक कटोरी नारियल का बूरा। तो नारियल के बुरादे को हम गैस का फ्लेम लो करके थोड़ा सा गर्म कर लेंगे। तो हम इसे तब तक सेकेंगे जब तक इसमें से एक थोड़ी सी खुशबू नहीं आने लगती है। इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं सेकना है और इसका बहुत ज़्यादा डार्क कलर नहीं करना है। तो ये नारियल का बुरादा हमारा गर्म हो चुका है और इसमें से खुशबू आने लगी है। तो अब मैं इसमें मिला रही हूँ दो चम्मच कंडेंस मिल्क। तो ये होममेड कंडेंस मिल्क है, आप इसकी recipe देखना चाहते हैं तो मैंने अपने चैनल पे डाल रखी है, आप वहाँ से चेक कर लीजिए। तो इसे भी हम मिक्स कर लेते हैं। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी गुलाब का शरबत। तो इसकी recipe भी मैंने अपने चैनल पे दी हुई है। तो दो चम्मच मैंने इसमें गुलाब का शरबत डाला है। तो इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम हम लो ही रखेंगे। तो हमें बस इसे कुछ ही देर चलाना होगा, जब तक ये अच्छे से मिक्स नहीं हो जाता तब तक हम इस हम इसे चलाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो बस अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे नीचे उतार लेंगे और बिल्कुल ठंडा होने देंगे। तो ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसकी मिठाई बनाना शुरू करते हैं। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा लेते जाएं और पेड़े का शेप दे दें। आप चाहें तो इसके रोल बना के भी तैयार कर सकते हैं। जो भी आप अपने मनपसंद से शेप देना चाहें वो शेप आप दे सकते हैं। तो इसी तरह से सारी मिठाई बना के मैं तैयार कर लूँगी। ये देखिए, तो यहाँ सारी मिठाई मैंने बनाकर तैयार कर ली है। और अब मैंने यहाँ पर लिया है खसखस का दाना। तो खसखस के दाने इसमें थोड़े से हम लपेट देते हैं ताकि ये दिखने में बहुत सुंदर लगेगी और खाने में भी अच्छी लगेगी। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा खसखस का दाना इसमें लपेट देंगे सभी मिठाइयों में।
तो यहाँ पर मैंने सारी मिठाई में खसखस को लपेट दिया है। और अब मैंने यहाँ पर लिए पिस्ता के कतरन, तो एक एक मैं पिस्ते के कतरन लगा देती हूँ ऊपर से। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी बहुत ही टेस्टी और दिखने में बहुत ही सुंदर मिठाई बनकर तैयार है। यदि आपको ये recipe पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। तो मिलते हैं एक नई recipe के।